हेलो गाइस, आपका स्वागत है the pharmacist world में। आज हम बात करेंगे HLL lifecare company के बारे में। आखिर ये है क्या और ये जो है वैकेंसी किस चीज़ की निकालती रहती है। तो देखिए, Hindustan latex limited HLL जो कि एक health care product manufacturing company है, ठीक है। इसका जो आप हेडक्वार्टर पाएंगे केरला इंडिया में है। इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा कंप्लीटली गवर्न किया जाता है और इसमें जो है आपको चीज़ें इनकी आप जान सकते हैं। ये कंपनी 57 ईयर पुरानी है और हेल्थ केयर रिलेटेड बनाती है और इसके जो है कि पीपल्स भी आप देख सकते हैं। ये मोस्टली जो है आपको कंडोम, हार्मोन कंट्रासेप्टिव्स और सर्जिकल इक्विपमेंट ज़्यादातर बनाती है, ठीक है। तो यही कंपनी जो है इसी की जो है आपको जो है मेन साइट है और ये इसी के द्वारा जो है डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसियाँ जो है समय समय पर निकाली जाती हैं। तो आइए इनके मेन साइट पे जाते हैं। तो देखिए गाइस, इनका एक मेन साइट आ चुका है। इस मेन साइट पे जो है आप देख सकते हैं कि इसमें जो है इन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई हैं और ये जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। यही जो है Amrit Pharmacy को भी कंट्रोल करती है और इन्हीं के द्वारा Amrit Pharmacy में डिफरेंट डिफरेंट जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी निकाली जाती है, जिसमें आपको pharmacy असिस्टेंट pharmacy की जॉब देखने को मिलती है। तो आइए चलिए पहले इनके जो है हम हेडक्वार्टर को एक बार देख लेते हैं। होती हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। जैसे कि मैं उत्तर प्रदेश का ब्रांच खोल रहा हूँ तो आपको लखनऊ में इनके हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएंगे, पर मेन इसका हेड हेडक्वार्टर जो है आपका केरल में देखने को मिलता है, जो कि एक गवर्नमेंट संस्था है। और इसमें जो है आपको डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेज इनके द्वारा निकाली जाती हैं और pharmacist, ठीक है, असिस्टेंट pharmacy की जॉब होती है। तो इनकी एक एक करके हम जॉब देख लेते हैं। यहाँ पर जो है आप इनकी दो जॉब नोटिफिकेशन देखने को मिलती है, एक है pharmacist और दूसरा है असिस्टेंट pharmacist का। तो ये जॉब जो नोटिफिकेशन है ये आपके झारखंड का है और इसमें जो दो जगह जो है होटलों में इंटरव्यू आपका होगा, एक होगा 22 तारीख को, एक होगा 23/1/2023 को। क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस की बात कर लें, यदि आप pharmacist हैं तो आपके पास जो है बी फार्म या डी फार्म की डिग्री होनी चाहिए और 2 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिटेल pharmacy में, ठीक है। और कहीं नहीं उसका सर्टिफिकेट होगा तभी ये मानेंगे। और असिस्टेंट pharmacist के लिए आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए। टाइमिंग की देख लीजिए और रिपोर्ट कर लीजिए, 10 से 1 एम तक का है, पी एम तक का है, ठीक है। तो वो आप जरूर देख लीजिएगा। और इसमें देखिए ये Amrit Pharmacy है, इनका जो जॉब होगा या तो एम्स में होगा वहाँ के, या रिम्स रांची में होगा, या various government hospital in Jharkhand state which the company है, ठीक है। तो गवर्नमेंट हॉस्पिटलों में इनकी जो है फार्मेसियाँ होती हैं, वहाँ पे ये जॉब जॉब जो है देते हैं, जो कि फिक्स टेन्योर और कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होता है। तो गाइज तैयार कर लीजिए अपने आप को इंटरव्यू के लिए। अब सेकंड जो हम बात करेंगे वो पटना की है, की जॉब देखने को मिलती है। सेम वही प्रोसीजर होगा, 2 ईयर का एक्सपीरियंस और बी फार्म और डी फार्म, और ये होटल का नाम अब याद कर लीजिएगा, यहीं पर जो है आपका जो है इंटरव्यू होने वाला है। इसी प्रकार जो है भोपाल में भी जो है ये वैकेंसी निकाली गई है, जो इनके ऑफिशियल साइट पे आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और वहाँ पर भी आपको जो है ये सारा ही चीज़ जो है सेम मिलेगा, बस आप होटल के लिए तैयार हो जाइए जहाँ पे ये इंटरव्यू होने वाला है।
ये इनका एप्लीकेशन फॉर्म है, इस फॉर्म को आप देख सकते हैं, HLL lifecare limited और एप्लीकेशन फॉर्म है इनका, ये फोटो है, यहाँ पे जो है इसको आपको फिल करना होगा, ठीक है। तो ये फॉर्म जो है फिल कर लीजिएगा, जो जो इनकी रिक्वायरमेंट है उसको फिल करके अब इनको सबमिट कर दीजिए। आपकी जो है एक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे गवर्नमेंट जॉब लग सकती है, ठीक है। उसके बाद जो है ये रिवाइव करते हैं, आपको प्रमोट भी किया जाता है, ठीक है। तो गाइज आपको कैसा लगा वीडियो? यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अपकमिंग वीडियो के लिए आप जो है आ, क्या नाम है कि इस चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करें, जिसके कारण आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे, ठीक है। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, आज के लिए इतना ही, thank you.